प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। Pipe & Cistern आज हम करने वाले हैं और काफ़ी लंबी हम क्लास लेंगे थोड़ी सी आज, ठीक है। हाँ, जो काम क्लास के बाद होता है वो क्लास से पहले कर लिया गया है आज। क्या भोजन हम्म तो कर लिया गया है, इसलिए पहले थोड़ा लंबा ले लेंगे, है ना, बस इसलिए थोड़ा सा पाँच सात मिनट लेट भी हो गए। आइए आ जाओ, स्टार्ट करते हैं। Pipe & Cistern करने वाले हैं। आ, स्टोर का बेनिफिट आप उठा सकते हैं और इंडिविजुअल स्पेसिफिक कोर्सेज लेकर भी SAHIL10 लगाकर। आ, Pipe & Cistern आज खत्म कर देंगे, मेंसुरेशन कल शुरू हो जाएगा, ठीक है। सीटीएम रात को आठ बजे चलता है। एक्सपेक्टेड पेपर सब लोग लगा रहे हो ना रेगुलर बेसिस पे? हाँ, एक्सपेक्टेड पेपर आप लगा रहे हो ना रात को नौ बजे, लगाओ भाई, और क्या। आइए पहला प्रश्न आपके सामने, मतलब इक्कीसवां क्वेश्चन है, ये टाइम एंड वर्क वाले क्वेश्चन है, वो भी करवा दूंगा। ए और बी, बी और सी किसी काम को करते हैं बारह और सोलह दिनों में। यदि इस काम को ए पांच दिन करे, अच्छा क्वेश्चन है ये, पेयरिंग कॉन्सेप्ट से होगा। बारह चौके अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस। इस काम को, इस काम पर पांच दिन ए काम करे, बी इस काम पर सात दिन काम करे और बचे हुए काम को सी अकेले तेरह दिनों में करे। तो मुझे बताओ पांच दिन क्या मैं ए और सी, ए और बी दोनों को काम करवा सकता हूं क्या? और बचा हुआ कितना, बी का दो दिन, तो दो ही दिन में बी और सी को काम करवा सकता हूं क्या? अब सी के पास कितने बचे, ग्यारह दिन, क्योंकि तेरह दिन ये कर रहा है, पांच दिन ये हो गया और सात दिन देखो, पांच दिन इसके साथ, दो दिन इसके साथ काम हो गया, यानी कि ये काम हो गया अड़तालीस। इससे फायदा ये होगा कि चार यहां रख पाओगे बीस, तीन यहां रख पाओगे छह छब्बीस, ग्यारह सी बराबर अड़तालीस। तो सी बराबर कितना आ गया, दो आ गया। तो सी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, अड़तालीस बटे दो, चौबीस दिन में। क्लियर है? चलिए अगला करिए, आराम से करिए, सेम उसी कंसेप्ट पर है, लेकिन दिमाग लगा लगा कर।
ए और बी, बी और सी उसी किसी काम को इतने इतने दिनों में करते हैं। ए और बी बारह दिनों में करता है, बी और सी छः तिया अठारह और दो बीस बटे तीन दिनों में करता है। टोटल वर्क अगर आप साठ ले रहे हैं तो ए और बी की जो क्षमता हो गई वो पाँच हो गई, बी और टी की सी, सी की क्षमता हो गई वो नौ हो गई। यदि ए इस काम पर तीन दिन काम करे, यदि ए इस काम पर तीन दिन काम करे, बी इस काम पर चार दिन काम करे और बचे हुए, ठीक है, तो क्या मैं कह सकता हूँ ए तीन दिन काम करवा लेता हूँ बी के साथ में, अब बी का एक दिन का ही काम कर पाएगा सी के साथ में, और बचा हुआ कितने दिन, छह दिन का काम बचा हुआ है सी का, टोटल साठ। तो ए प्लस बी की वैल्यू हो गई पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह और नौ चौबीस, तो सिक्स सी बराबर कितना हो जाएगा छत्तीस, सी बराबर हो जाएगा छः। तो ए सी बराबर अगर छः आ गया तो ठीक है, अब सी अगर छः आ जाता है तो यार ये तो गड़बड़ है, गड़बड़ क्यों है? सी अगर छः आ गया तो बी तीन आ गया, बी तीन आ गया तो ए दो आ गया, तो साठ बटे दो तीस दिन में काम हो जाएगा, सी ऑप्शन। अगला आराम से करना, देखो है ना, क्वेश्चन को पढ़िए, सारे बेस्ट क्वेश्चंस हैं। तीन आदमी ए बी सी किसी काम को इस तरह पूरा कर सकते हैं कि ए पूरे समय काम करे, बी पहले तथा दूसरे दिन काम करे, वह सी तीसरे चौथे तथा पांचवें दिन काम करे। ए पूरे समय काम करे, बी पहले और दूसरे दिन काम करे और सी तीसरे चौथे और पांचवें दिन। यानी कि क्या मैं कह सकता हूं ए प्लस बी मिलकर तो दो दिन काम होगा और ए प्लस सी मिलकर तीन दिन काम होगा, तब जाके पांच दिन का काम होगा। उतना बी प्लस सी, हाँ, और ए तीन दिन में जितना काम करता है उतना बी प्लस सी दो दिन में कर लेते हैं। तो ए और बी प्लस सी का जो रेशो आ रहा है वो भी निकल कर आ गया दो बटे तीन।
वे तीनों अलग अलग उस काम को कितने समय में समाप्त करेंगे यदि बी प्लस सी बिना किसी सहायता के उस काम को छह दिन में कर समाप्त करता है। तो बी प्लस सी अगर छह दिनों में समाप्त करता है तो टोटल वर्क निकालने में मेरे को सहूलियत हो जाएगी यहाँ से। क्यों? छह दिनों में समाप्त कर रहा है और बी प्लस सी की क्षमता है तीन, तो छह तीन अठारह हो गया, अठारह यूनिट तो काम हो गया। ठीक है, अगर मैं बात करूं कि भाई इस तरह से देख रहे हैं हम पांच दिन में कितना काम हो रहा है, तो ए बराबर अगर दो है, ए बराबर अगर दो है, ये दो दिन काम कर रहा है, ये तीन दिन काम कर रहा है, और बिना किसी की सहायता से बी प्लस सी छह दिन में कर लेता है, तो बी प्लस सी छह दिन में कर लेता है तो अट्ठारह हो गया, और यहाँ से अब क्षमता एक ही निकल कर तो आ जाती है। चलो, तो एक ही अगर दो है तो बी और सी में से हमें ये देखना पड़ेगा कि किसकी कितनी है। तो मैं ये कह सकता हूँ ए की अगर दो है, ए की तो दो है, तो बी और सी भी तो कुछ काम के होंगे, तीन की एफिशिएंसी लेकर बैठे हैं, बैठ ही नहीं रहा दिमाग में, सोचो सोचो। हाँ नहीं नहीं, अब ऐसे कैसे, यहाँ तो ये दिन है, ये तो टाइम है ना, इनको कंपैरिजन मत करो भाई, ये तो ये तो टाइम है, ये दो दिन काम करता है, ये तीन दिन काम करता है। दो दिन कैसे, पहला दिन और दूसरा दिन, सी तीसरे चौथे और पांचवें दिन, और ए सभी के साथ काम कर रहा है, ऐसे है ये। बोलो गुरुजी क्या ही करें हम बताओ। तो मैं ये कह सकता हूं क्या कि अगर ए अकेले की बात करूं तो ए अकेला पांच दिन काम करेगा, बी अकेला केवल दो ही दिन काम करेगा, सी अकेला केवल तीन ही दिन काम करेगा। ये इनके टाइम हो गया काम करने का। अगर ये टाइम हो गया काम करने का तो इसमें एफिशिएंसी भी निकाल सकता हूं क्या मैं, बताओ। अब बी प्लस सी कहां से जोड़ूं भाई, मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा, एफिशिएंसी का ही लफड़ा हो रहा है, बाकी तो दिक्कत नहीं है। हाँ, क्या करें, अठारह छः, ये तो इनके अलग अलग काम आ गए ना, क्योंकि ये तो पूरे दिन काम कर रहा है, तो तो क्या किया जाए, हैं? अरे भाई ये पाँच दो तीन समझ में आ गया ना, ये ए दो और ए तीन, यहाँ टोटल पांच दिन हो गया। हम्म सर ए पूरा काम नौ दिन में कर देगा। ए पूरा काम नौ दिन में कैसे करेगा भाई, कहाँ लिखा हुआ है? कुछ लाइन तो नहीं मिस कर रहे। ए पूरे का पूरे समय काम करे, बी पहले दूसरे, हाँ ठीक है, ती ए तीन दिन में जितना काम करता है, हाँ तो ए का काम तो अपना यही आ रहा है ना। अच्छा ऐसा कर सकते हैं कि टोटल वर्क अगर अट्ठारह आ गया आपका, अच्छी बात यह है टोटल वर्क अगर अठारह आ रहा है तो यहाँ पर भी टोटल वर्क अगर अठारह आना चाहिए, तो एक ही एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, छः नहीं होगी। एक ही अगर दो मान लेता हूं तो अभी एजम्पशन से करके देखूं क्या, अगर एक ही एफिशिएंसी में अगर दो मान लूं तो ए कितने में करेगा, नौ में, और बी की एफिशिएंसी हो सकता है दो हो या एक हो, तो एक बी की एफिशिएंसी भी दो हो गई तो नौ आ गया, और सी की एफिशिएंसी एक हो गई तो अठारह आ गया। या फिर हम कह सकते हैं नौ अठारह और नौ, तो यार ऑप्शन नंबर ए आंसर हो सकता है इसका। रिस्क तो है लेकिन ठीक है, है ना, क्योंकि यार एफिशिएंसी ए तो दो मान ली चलो, हाँ तो मुझे इतना से समझ में आ रहा है कि बी और सी में से बी की आप एक मान लो और सी की आप दो मान लो, और जैसे ही मानोगे तो आपका आंसर आ जाएगा नौ अठारह और नौ। हाँ एक डेटा कोई मिसिंग है एफिशिएंसी निकालने के लिए, वो डेटा हमें चाहिए। नन नहीं होता तो हम कॉन्फिडेंटली आंसर यही दे देते, नन नहीं होता ना तो कॉन्फिडेंटली आंसर यही कह देता मैं तो। लेकिन अभी आपको पता है यार ए की एफिशिएंसी दो है, बी और सी है, हो जाना है। चलो आगे चलते हैं और क्या करें। अगला करके देखिए कितना सही क्वेश्चन है अगला भी। एक आदमी के तीन पुत्र हैं, पहला दूसरा और तीसरा। पहला दूसरा इतने इतने दिनों में कर सकता है, वह आदमी उसी काम को, वह आदमी जो है इतने दिनों में पूरा कर सकता है जितने समय में उसके तीनों पुत्र उस काम को पूरा कर सकते हैं।
वाह भैया बहुत बढ़िया आदमी यार ये तो। मान लिया पहला पुत्र, मान लिया दूसरा पुत्र, और वो आदमी खुद, वो चौबीस है, वो छत्तीस है और ये छत्तीस बटे ग्यारह है। एलसीएम ले लो बहत्तर, आपका टोटल वर्क हो गया। तो पहले व्यक्ति की जो पहले बच्चे की जो एफिशिएंसी है वो तीन आ गई, दूसरे वाले की दो आ गई और ग्यारह आ गई। जितने समय में तीनों पुत्र करते हैं उस काम को पूरा करते हैं, उतने ही समय में उस वह उससे दुगना काम करता है। तो यहाँ इनकी जो खेल आ रहा है ना कि तीनों पुत्र की जो क्षमता है, <clears throat> तीनों पुत्र की क्षमता जितना वो काम करते हैं उतने ही समय में जो ए है वो दुगना काम करता है। यानी कि क्या हम ये कह सकते हैं टू टाइम्स ऑफ तीन और दो पाँच प्लस तीसरे पुत्र की क्षमता बराबर ए की जो क्षमता है वो ग्यारह। तो तीसरे पुत्र की जो क्षमता हो जाएगी वो आधी हो जाएगी, क्योंकि ग्यारह बटे दो आता है, पाँच पॉइंट पाँच में से पाँच गया तो तीसरा पुत्र उस काम को कितने दिन में करेगा, भाई ये भी उल्टा है। अच्छा, उतने ही समय में दुगना काम करता है। अब या तो ये हो सकता है कि अगर हम चार बोल दें तो अठारह आ जाए, ओहो बाईस होगा क्या? कहाँ बाईस होगा भाई, बाईस लो ना, अरे हाँ बाईस है ना, ओके सॉरी, माफी चाहता हूँ भाई साहब, माफ नहीं करोगे क्या? अपने सर को नहीं करोगे? चलो, तो यहाँ हम कह सकते हैं कि जो तीसरा पुत्र है उसकी क्षमता कितनी आनी चाहिए, सात आ रही है, तो और ज़्यादा गड़बड़ हो गई है। तो दोबारा एक बार ट्राई कर लेते हैं, कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं है। भाई मान लीजिए ये जो आदमी की जो क्षमता है ये डबल काम की है, उतने ही समय में तीनों पुत्र उस काम को पूरा करते हैं, उतने ही समय में समय समान है और काम दुगना कर रहा है, समय समान है काम दुगना कर रहा है, बस। तो यहां मैं कह सकता हूं कि जो तीनों पुत्र हैं, मान लो टी टाइम में कोई एक काम करते हैं, तो अकेला जो आदमी है ना वो दुगना काम करता है उसी टी टाइम में, यही तो बात है, बोलो। हाँ, आकाश रंजन कह रहा है सर ग्यारह में से पांच घटा दो छह आ जाएगा।
अच्छी बात है आकाश, मैं भी आप पे गर्व करता हूँ, लेकिन अभी करता हूँ, रुक जाओ। तो आंसर कितना आ गया? पहला और दूसरा पांच, हाँ आ गया ना भाई। थर्ड वाले का कितना निकल कर आ गया? बाईस बटे दो ग्यारह माइनस का पांच, तो छह का भाग दे दो, आंसर आ गया बारह। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई साहब, लैंग्वेज बेस्ड टिपिकल क्वेश्चंस होते हैं ये। अगला करके दिखाइए, राजू, सुनील और विशाल। एक भैया राजू है, एक सुनील है और एक विशाल है। राजू, सुनील और विशाल, बीस, तीस, चालीस, टोटल वर्क एक सौ बीस, छः, चार और तीन। राजू कितने दिनों तक, कितने दिनों में काम पूरा कर सकता है अगर सुनील और विशाल वैकल्पिक दिनों में उसकी सहायता करते हैं? तो भैया राजू कितने दिनों में कर सकता है यदि सुनील आ रहा है फिर उसके साथ विशाल आ रहा है, तो ये हो गया दस, ये हो गया नौ, तो दो दिन में कितना काम हो रहा है? उन्नीस इकाई। अब <clears throat> मैं इसमें किसका गुणा करूं? तो सर आप ऐसा करो, इसमें ग्यारह का गुणा करके देख लो एक बार, कितना निकल कर आ जाएगा। ग्यारह नाम निन्यानवे, बहुत ज्यादा जा रहा है सर, है? तो यहाँ ग्यारह का क्यों कर रहे हो? यहाँ पर अगर करना ही है तो आप ऐसा करो सर, पांच का कर लो, छह का करोगे तो एक सौ चौदह हो जाएगा, छह का कर लो, एक सौ चौदह यूनिट काम हो गया, बारह दिन लग गए, अभी भी छह यूनिट काम बाकी है। तो जब ये आएगा तो दस यूनिट काम करता है ये, तो कितना टाइम लग जाएगा? छह बटे दस, बारह तीन बटे पांच, हो गया काम। अगला, आराम आराम से हौले हौले करना भैया, हर क्वेश्चन बढ़िया है ना, आपको फील आना चाहिए बस, आपको फील नहीं तो कुछ भी नहीं है। सर ए और बी एक कार्य को तेरह और सत्रह दिनों में करते हैं। थोड़ा कम समय दे रहा हूं क्योंकि होमवर्क करवा चुका हूं, है ना, सब कुछ होमवर्क में दे चुका हूं। ये एफिशिएंसी इसकी सत्रह आ रही है और इसकी आ रही है तेरह, फिर बारी बारी से एक एक दिन काम करते हैं, तो दो दिन में कितना काम हो रहा है? तीस इकाई।
अब आप ये देखिए, सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह एकम सत्रह और पाँच बाईस, दो सौ इक्कीस काम करना है आपको। तो दो सौ इक्कीस काम करने के लिए यहाँ मैं किसका गुणा करूं, पचास, साठ, सत्तर, सत्तर का गुणा कर, सॉरी सात का गुणा करके देखो तो चौदह दिन में कितना काम हो रहा है, दो सौ दस काम। अभी कौन आएगा, ये आएगा, आएगा तो क्या कर जाएगा, काम खराब। क्यों? क्योंकि सत्रह आते ही कितना हो जाना है, हमें तो चाहिए ही सर ग्यारह काम, तो आंसर कितना आएगा, चौदह ग्यारह बटे सत्रह। लो जादू ही जादू हो रहा है। <clears throat> अगला, पी और क्यू मिलकर किसी कार्य को इतने दिन में करते हैं। पी और क्यू मिलकर किसी कार्य को छत्तीस दिनों में करते हैं। पी क्यू से तीन गुना कुशल है। टोटल वर्क कितना आ गया, छत्तीस इंटू चार एक सौ चौवालीस। क्यू अकेला कितने दिन में करेगा? ए बी सी तीन व्यक्ति किसी काम को छत्तीस दिन में करते हैं। ए और बी साथ मिलकर सी का दुगना काम कर सकता है और तथा ए और सी साथ मिलकर बी का तीन गुना काम कर सकता है। तो ए और बी साथ में मिलकर सी का दुगना और ए और सी साथ में मिलकर बी का तीन गुना। तो यहां से सेंस निकल कर आ रहा है कि ये तीन है और ये चार है और दोनों होने चाहिए बराबर। तो यहाँ चार का गुणा कर दो, यहाँ तीन का, जिससे कि यहाँ से पता लगेगा कि सी की जो आ रही है वो चार आ रही है, बी की जो आ रही है वो तीन आ रही है और ए की जो आ रही है वो आ रही है पाँच। ए बी सी तीन व्यक्ति किसी काम को छत्तीस दिन में करते हैं तो सात और पाँच बारह इंटू छत्तीस, टोटल वर्क आ गया। अकेला सी कितने दिनों में काम करेगा, तो सी का भाग दे दो चार, एक सौ आठ दिन में। उमाकांत बेहरा, लक्ष्य बैच क्यों? उमाकांत मैंने तो सुबह क्लास ली है भाई, अब तुम नहीं लेते हो, हम उसमें कुछ नहीं कर सकते दोस्त, हम क्या कर सकते हैं बताओ, हम तो रेगुलर क्लास ले रहे हैं।
ए और बी किसी काम को आठ दिनों में कर सकता है, ठीक है, जबकि लेकिन जब ए और बी क्रमशः दुगनी और एक तिहाई कार्य क्षमता से कार्य करे तो छह दिनों में समाप्त हो जाता है। तो यहाँ एमडीएच हम लगा सकते हैं कि ए और बी आठ दिनों में कार्य कर सकता है, जबकि ए दुगनी और बी जो एक तिहाई कार्य क्षमता के साथ काम करे तो छह दिन में हो जाता है। Eight A plus eight B बारह ए प्लस दो बी, तो यहां हम कह सकते हैं छह बी बराबर चार ए। ए और बी का जो क्षमता आ रहा है वो तीन अनुपात दो आ रहा है। तो टोटल वर्क हो गया चालीस। ए अकेला कितने में करेगा? चालीस बटे तीन में। अगला, ए किसी काम को शुरू करके चार दिन बाद छोड़कर दे छोड़कर देता है। अच्छा, चार दिन बाद छोड़ देता है मतलब, है ना। बी बचे हुए काम को अगले अठारह दिनों में करता है। ए छह दिन बाद काम छोड़े तो बी बाकी काम को बारह दिन में करे। बात बराबर है भाई, काम होना है कहने का मतलब। तो ए चार दिन काम करता है, फिर बी बचे हुए काम को अठारह दिन में करता है। अब ए छह दिन काम करता है तो बी बाकी बचे हुए काम को बारह दिन में करता है। तो दो ए बराबर कितना आ रहा है? छह बी आ रहा है। तो ए और बी का जो क्षमता आ रहा है वो तीन अनुपात एक आ रहा है। तो टोटल वर्क हो जाएगा बारह प्लस अठारह तीस, तो तीस आपका टोटल वर्क हो गया। तो बोला गया है सर कितने दिनों में ए, तो तीन का भाग दे देंगे दस दिनों में, और बी कितने दिनों में? तीस दिनों में। ये ऑप्शन आंसर क्लियर है माय डियर? मजा आ रहा है नहीं आ रहा भाई? लाइक शेयर तो करता रहना चाहिए आपको। अगला करिए, तो Pipe & Cistern से है या फिर टाइम एंड वर्क से भी कुछ क्वेश्चंस इसमें मैंने डाले हैं, आइए देखिए।
राम और श्याम किसी काम को आठ दिन में करते हैं और श्याम बारह दिनों में समाप्त करता है। टोटल वर्क मैंने ले लिया चौबीस, राम की जो क्षमता आ जाएगी वो तीन आ जाएगी और श्याम की जो क्षमता आ जाएगी वो दो आ जाएगी। यदि दोनों एक दिन छोड़कर एक दिन काम करें तो काम कितने दिनों में समाप्त होगा, जबकि राम काम शुरू कर, करना शुरू करे। तो भैया मैं ऐसे कहता हूँ ना कि आप भाई राम काम करना शुरू कर रहा है तो दो दिन में कितना काम हो रहा है, पाँच इकाई। आपको पता है भाई राम काम कर रहा है, ठीक है, अब इसके करीब पहुंची तो मैंने चार से गुणा कर दिया, यानी कि बीस काम हो गया अपना आठ दिन में। अब आएगा कौन, राम ही तो आएगा, यानी कि तीन काम करने आएगा एक दिन में, यानी कि नौ दिन तो हो गए। अब बचा हुआ आधा काम आधे दिन में, मतलब एक काम ही तो करना है अभी आपको, देखो ना बीस तेईस और एक चौबीस, तो साढ़े नौ दिन में हो जाएगा पूरा, नाइन एंड हाफ में, बी ऑप्शन। अगला करके दिखाओ, ठेका ले रखा है, देखते हैं पैसा कैसे बांटते हो। ए और बी किसी काम को बारह सौ रुपये में करने का ठेका लेता है। ए अकेला इस कार्य को छह दिन में, बी अकेला इस कार्य को आठ दिन में। टोटल वर्क ले लो चौबीस, अच्छा सी के साथ मिलकर भी है, तो ए बी सी, सी के साथ मिलकर तीन दिन में, तो छह चौके चौबीस, आठ तिया चौबीस और तीन अट्ठे चौबीस, तो सी की जो क्षमता आ गई वो एक आ गई, ये चार है और ये तीन है। तो भैया आठ रेशो बराबर आपका बारह सौ है, एक रेशो बराबर आपका डेढ़ सौ है, तो प्रत्येक भाग 600 ले लो, साढ़े चार सौ ले लो और डेढ़ सौ ले लो, तीनों आ गए। यानी कि आंसर कितना आएगा, ए बी और सी। अगला अच्छा क्वेश्चन देखो, पी क्यू आर अड़सठ सौ रुपये के लिए नियुक्त होता है, तो पी और क्यू ने मिलकर सात बटे सत्रह काम पूरा किया। पी और क्यू ने टोटल काम ये होगा, इसका मतलब तो पी और क्यू ने इतना किया है और क्यू और आर ने पच्चीस बटे चौंतीस। आप मुझे एक बात बताओ, इसको भी अगर चौंतीस बना लेते हो तो कितना हो गया भाई? तो P प्लस का जो Q है वो आ रहा है कितना, चौदह आ रहा है। P प्लस का Q प्लस का R है वो कितना आ रहा है, चौंतीस आ रहा है, तो R की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बीस। और यहां मैं देखता हूं Q और R, तो Q की वैल्यू हो जाएगी पांच और P की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नौ। ठीक है, तो Q की मजदूरी कितनी है, तो सर चौंतीस बराबर अड़सठ सौ, एक बराबर दो सौ, तो हजार रुपया, पांच रेशो ही तो है। कोई दिक्कत है क्या? तो क्लियर हो रहा है ना? ये चौदह कैसे आया भाई? पहले तो दोनों को बराबर करो, ये टोटल काम चौंतीस होना चाहिए। पी क्यू चौदह है, पी क्यू आर कितना है, चौंतीस है, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, बीस। आर बराबर बीस है तो क्यू बराबर कितना हो जाएगा, हमने निकाल दिया यहां से पांच, क्योंकि क्यू और आर है ना, ये तो पच्चीस है, और पी बराबर नौ। अगला करिए, खेत की कटाई चल रही है भैया बारह और पंद्रह घंटे में। ए सुबह पांच बजे आरंभ करके बारी बारी से एक एक घंटा कार्य करता है, तो खेत की कटाई किस समय समाप्त हो जाएगी? सतपाल सिंधु कह रहा है ये पार्टनरशिप है या टाइम एंड वर्क। सतपाल आप ज्यादा समझदार हो यार, आप एक्चुअल में ऐसे बच्चों को मैं पढ़ाता नहीं हूं। हाँ क्लियर बात यह है। चलिए ए और बी जो बिना कॉन्सेप्ट पढ़े आ जाते हैं वो दिक्कत देते हैं फिर आपको भी, मुझे भी, और आप खुद को भी होती है आपको। कॉन्सेप्ट तो पढ़ने पड़ेंगे पहले, मैं कॉन्सेप्ट भी पढ़ाता हूँ, ऐसा नहीं है ना। आपको यहाँ लग रहा होगा सर क्वेश्चन करा रहे हैं, तो कॉन्सेप्ट भी पढ़ाए हुए हैं मेरे सारे।
और अभी भी मेरे पेड बैच में चल रहे हैं सारे, फ्री में भी पढ़ाए हुए हैं सारे, बता पता नहीं है। तो देखिए मैंने लिख दिया यहाँ पर कि भाई ये हो गया पांच और ये चार। ए से पांच बजे सुबह आरंभ करके बारी बारी से एक एक घंटे कार्य होता है और खेत की कटाई, यानी कि ए शुरू करता है, यानी कि पांच और चार, यानी कि नौ यूनिट काम है, नौ यूनिट काम है दो में, ठीक है, नौ यूनिट काम दो दिन में हो रहा है। अब यहां मैं देखता हूं साठ यूनिट काम पर जाना है तो छह से गुणा कर दूं, बारह, बारह घंटे हो चुके हैं। साठ यूनिट काम के लिए यहां पर कितना टाइम लगेगा, चार यूनिट और चाहिए, सॉरी हाँ छह यूनिट और चाहिए, तो एक और तेरह, तेरह तेरह घंटे हो गया, चौवन और छह, छह चाहिए ना, तो केवल अभी पांच ही हो पाया है, तो अब बचेगा कितना, एक बटे चार। देखिए तेरह घंटे और एक बटे चार का मतलब हो जाएगा, साठ से गुणा करूंगा पंद्रह मिनट, तेरह घंटे पंद्रह मिनट हो गया, हाँ तेरह घंटे पंद्रह मिनट हो गया। अब यानी कि तेरह घंटे पंद्रह मिनट का मतलब सुबह के छह बज रहे हैं, सुबह के पांच बज रहे हैं, तो सुबह के पांच से कितने बजे, शाम के पांच बजे तक, सुबह के पांच से शाम को पांच, बारह घंटे, और उसके बाद एक घंटे पंद्रह मिनट, यानी कि छह बज के पंद्रह मिनट पर शाम को, ठीक है। अगला करिए, आराम आराम से करना, हर टाइप का क्वेश्चन कवर हो रहा है ना, जो बचे हुए हैं वो भी कवर कर लिए मैंने। ए और बी मिलकर किसी कार्य को कुछ दिनों में कर सकते हैं, अकेला एक का अकेला ए अकेला उस कार्य को करने में चार दिन अधिक लेता है, बी अकेला उस कार्य को करने में दोनों के दिनों से नौ दिन अधिक। अच्छा क्वेश्चन है, पता है यहां बोला जा रहा है ए अकेला उस कार्य को करने में चार दिन ज्यादा लेता है, बी अकेला उस कार्य को करने में दोनों के, मान लो ए और बी एक्स दिन ले रहे हैं, तो बी अकेला कितना लेगा, नौ दिन ज्यादा लेगा, ए अकेला कितना लेगा, चार दिन ज्यादा लेगा, ए और बी कितना लेगा, रूट ए बी यानी कि नौ इंटू चार, नौ चौके छत्तीस का छह, तो ए और बी कितने दिन में करेगा, छह दिनों में, अंडर रूट ए बी। बढ़िया कॉन्सेप्ट है। अगले करिए, चालीस आदमी किसी कार्य को चालीस दिनों में करते हैं, वे मिलकर कार्य करते हैं तथा प्रत्येक दस दिन के बाद पांच आदमी कार्य छोड़कर चला जाता है। तो चालीस आदमी चालीस दिनों में कर सकते हैं, यानी कि सोलह सौ काम करवाना है। अब बोला जा रहा है वे मिलकर कार्य करते हैं, प्रत्येक दस दिन में पांच आदमी चले जाते हैं। तो चालीस आदमी काम कर रहे हैं पहले पांच दिन, यानी कि दो सौ काम हो गया। उसके बाद पैंतीस आदमी हो गए, सॉरी सॉरी दस दिन तक काम कर रहे हैं, यानी कि चार सौ काम हो गया। उसके बाद पांच आदमी छोड़ गए, अब बचा हुआ दस दिन में तीन सौ पचास काम। उसके बाद पांच आदमी छोड़ गए, तीन सौ काम। उसके बाद पांच आदमी छोड़ गए, ढाई सौ काम, ठीक है। उसके बाद पांच आदमी छोड़ गए, दो सौ। अब ये टोटल कितना निकल कर आ रहा है, चार सौ, तीन सौ, सात सौ और दो सौ, नौ सौ, नौ सौ और पाँच सौ, चौदह सौ और पंद्रह सौ, है ना। अभी कौन आएगा, अभी दस आदमी का, सॉरी पंद्रह आदमी करेंगे, कितने दिन में करेंगे काम, कितना है, सौ काम है, है ना। देख लो एक बार, चार सौ, तीन सौ, सात सौ और दो सौ, नौ सौ और पाँच सौ, चौदह सौ और एक पंद्रह सौ, तो ये सौ काम बाकी है बस। तो कार्य कितने दिनों में समाप्त होगा वो देख लेते हैं अपन। x बराबर कितना आ रहा है, सौ बटे पंद्रह और पाँच से काटा मैंने तीन बार, पाँच से काटा मैंने बीस बार, यानी कि छः सही दो बटे तीन दिन तो ये रहे, दस दिन, बीस दिन, तीस दिन, चालीस दिन, पचास दिन। तो पचास प्लस छः सही दो बटे तीन, छप्पन सही दो बटे तीन, डी ऑप्शन। क्लियर है भाई साहब? मजा आया नहीं आया? आना चाहिए। अगला करके दिखाओ चलो।
सात घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए ए अकेले किसी कार्य को छह दिन में करता है, बी अकेले आठ दिन में पूरा कर सकता है। आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए वे दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में करेंगे? ए अकेला उसी कार्य को छह दिन में, बी अकेला उसी कार्य को सात दिन, आठ दिन में, और आठ घंटे प्रतिदिन काम करते हुए। बढ़िया क्वेश्चन करो भाई। देखो हर क्वेश्चन में बहुत शानदार शानदार तरीके डाले हैं, कवर कर लोगे तो सब कवर हो जाना है। अब है ना, जब आपके घंटे अलग हो और टाइम अलग हो तो आप इस क्वेश्चन को आवर्स में सॉल्व किया करो। तो ए कितने दिन में कर, कितने घंटे में कर रहा है? बयालीस घंटे में। बी कितने घंटे में कर रहा है? छप्पन घंटे में। ठीक है, ऐसे कर लिया करो। तो टोटल वर्क आप मानोगे तो कितना हो जाएगा? सात छिंग बयालीस, सातु आटू छप्पन, यानी कि सर ये हो गया सात इंटू चौबीस, चौबीस सत्ते एक सौ अड़सठ, तो ये हो रहा है चार और ये हो रहा है तीन। वे दोनों मिलकर उस कार्य को, तो सात इंटू चौबीस, सात की एफिशिएंसी है और आठ घंटे प्रतिदिन कर रहे हैं, कितने दिन में कर लेंगे? देखो तीन दिन में। कैसा लगा तरीका? तो आगे से आप याद रखना कि अगर टाइम अलग अलग दे रखा हो तो ऐसे ऐसे करना है। ठीक है my dear, चलिए अगला करिए। पी और क्यू मिलकर एक कार्य को छह दिनों में कर सकते हैं, क्यू और आर उसी कार्य को इतने दिनों में कर सकते हैं। पी ने कार्य आरंभ किया, तीन दिनों तक कार्य किया, क्यू और आर ने छह दिनों तक कार्य किया।
दस, सात। पी ने आरंभ किया और तीन दिनों तक किया। क्यू और आर छह दिनों तक कार्य करते रहे। और आर और पी द्वारा उस कार्य को पूरा करने में कितने दिन का, कितने दिनों का अंतर होगा? निकालते हैं भैया, निकालते हैं। क्वेश्चन तो बढ़िया है। बयालीस निकाल देंगे, पी का काम हो जाएगा, अठारह हो जाएगा ये, तो ठीक है भाई, देखते हैं। यहाँ तो ख़त्म करवा दो फिर काम, उसके बाद तो फिर अलग आर एन पी वाला सिस्टम चल रहा है। तो सर ये साठ आ रहा है, तो पी की जो क्षमता आ रही है वो तो छः आ रही है, पी की छः आ रही है तो क्यू की कितनी आ रही है, चार आ रही है, और आर की तीन आ रही है। तो आर और पी द्वारा कितना अंतर है, तो आर बराबर कितना हो रहा है, बीस तिया साठ, बीस दिन, और पी द्वारा कितना समय लग रहा है, दस, तो अंतर कितना आ रहा है दिनों का, दस दिन। दिनों का अंतर पूछा है इसमें। हाँ ऐसे मत कर देना कहीं डायरेक्ट कर दो घंटा घटा कर। आइए टंकी भरो, सेम टाइम एंड वर्क की तरह कंसेप्ट होता है, सेम टू सेम, बस टंकी भरनी है। दो नल ए और बी अलग अलग किसी हौज को एक घंटे और पिचहत्तर मिनट में भर सकते हैं। एक घंटे यानी कि साठ मिनट, बी जो है वो है पिचहत्तर मिनट। टोटल वर्क कितना आ रहा है, पंद्रह सौ। या पंद्रह सौ क्यों ले रहे हो आप, ऐसा तीन सौ ले लो ना। ये पांच बार चला जाएगा और ये चार बार। नल सी हौज को खाली करता है सर, यदि सभी नलों को खोल दिया जाए तो हौज पचास मिनट में भर जाती है। तो नल सी खाली करने वाला है, लेकिन फिर भी हौज क्या हो रही है, पचास मिनट में भर रही है, यानी कि छः। तो पाँच और चार नौ, और ये आ रहा है तीन माइनस में। तो सी भरी हुई हौज को खाली करने में कितना समय लगेगा?
सौ मिनट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। ओहो भरो, चलो करो करो करो, कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन मतलब, टाइमर चालू है, लेकिन कवर सब हो जाएगा। यहाँ से दिखने में बड़ा लग रहा है, आंसर बहुत बिल्कुल छोटा सा है। एक ठंडे, एक टैंक को ठंडे पानी वाला पाइप, गर्म पानी वाला पाइप दस घंटे और पंद्रह घंटे, टोटल एलसीएम ले लिया तीस। एक व्यक्ति दोनों पाइपों को एक साथ खोलकर बाथरूम से बाहर चला जाता है तथा वह वापस उस समय में आता है जब टैंक को भर जाना चाहिए था, किंतु वापस आने पर वह देखता है कि खाली करने वाला पाइप भी खुला रह जाता है, है ना। अरे वाह, तो उसे टैंक भर, टैंक बंद करने के बाद चार मिनट और अधिक का समय लगता है। ठीक है, तो यहाँ आपका दिमाग चलना चाहिए भाई, बताएं चलवा दें, बताओ आप चाहो तो। देखो कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में, ये वही वाला है, अचानक से देखा अरे यार टंकी भर जानी चाहिए थी लेकिन टंकी भरी नहीं, फिर उसने छेद बंद किया, फिर चार मिनट और लग गया समय। तो यहाँ शुरुआत करते हैं, दो पाइप हैं, पहला पाइप दूसरा पाइप, ये दस मिनट और ये पंद्रह मिनट में भरता है, तो टोटल वर्क मैंने ले लिया कितना, तीस, दस तिया तीस और पंद्रह दूनी तीस। ठीक है, चलिए तीन और दो है ना। वह वापस उस समय पर आता जब टैंक को भर दिए, भर जाना चाहिए था। हाँ ठीक है, अब मुझसे यही कहना चाह रहा हूं मैं कि चार मिनट और अधिक समय लगता है, तो चार मिनट में वो दोनों मिलकर कितना भर दिए होंगे, बीस यूनिट। यानी कि क्या मैं ये कह सकता हूं कि बीस यूनिट इसने बहाया होगा, किसने बहाया होगा, किसने बहाया होगा, उस छेद ने बहाया होगा। हाँ, कितने टाइम में, जब पांच की इकाई से जब वो भर रहा था तो वह दिमाग लगा कर गया था कि यार छह मिनट में टंकी भर जानी चाहिए, तो क्या मैं ये कह सकता हूं जो होल है वो छह मिनट में बीस मिनट पानी निक-, बीस, बीस यूनिट पानी निकालता होगा। बात तो ठीक है सर। तो खाली करने वाला पाइप कितने समय में टैंक को खाली कर देगा? तो भैया जब बीस यूनिट पानी छह मिनट में निकाल दिया तो दस यूनिट पानी तीन मिनट में निकाल देंगे और तीस यूनिट पानी नौ मिनट में निकाल देंगे। कैसा लगा तरीका? ये तो बहुत अच्छा तरीका है, इससे बेस्ट हो ही नहीं सकता कुछ। आप बात समझ रहे हैं ना कि जो ये बीस यूनिट आपके पास जो एक्स्ट्रा बाद में डाला है आपने, वो क्यों डाला? क्योंकि छेद ने वो बीस यूनिट निकाल दिया, और छेद कितने टाइम तक वर्किंग रहा? जितने टाइम तक टंकी भरनी थी, वो तो छह मिनट बाद आया था ना देखने।
अगला करिए। चलिए भैया, एक हौज को दो पाइप बारह मिनट और सोलह मिनट में क्या है भर सकते हैं। दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाता है और कुछ कमी होने के कारण पहले पाइप में पूरी क्षमता की सात बटे आठ भाग पानी बहता है। तो टोटल मैं कह सकता हूं ये तीन है और ये सॉरी ये चार है और ये तीन है। बोल रहा है कि कुछ कमी होने के कारण पहले पाइप की पूरी क्षमता का सात बटे आठ पानी बहता है, दूसरे पाइप का पांच बटे छह, यानी कि इसमें इसका सात बटे आठ और इसका पांच बटे छह। चाहो तो एक काम करवा सकता हूं आपके साथ में, बोलो क्या, इसको 96 कर दूं? हाँ, फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा जैसे बारह अट्ठे छियानवे और सोलह छिक छियानवे और इसका सात बटे आठ यानी कि सात और इसका पांच बटे छह यानी कि पांच। किसी को कोई दिक्कत नहीं है। कमी दूर होने के होने में होने के तीन मिनट बाद हौज भर जाती है, ठीक है। तो कमी दूर हुई उसके तीन मिनट बाद हौज भर गई, यानी कि क्या मैं कह सकता हूं उसी तरह से काम करने लग गए होंगे ये। तो बयालीस यूनिट तो उन्होंने सही होने के बाद भरा है, बाकी जो खराब होने के लिए चौवन, तो ये हो गया बारह। तो टाइम कितना लग रहा है, छह नाम चौवन, छह दूनी बारह, नौ बटे दो, साढ़े चार मिनट, साढ़े चार मिनट तक खराब रहा सिस्टम। ठीक है ना भाई, कैसा लग रहा है?
कैसा लग रहा है भाई? नेक्स्ट, एक टैंक में समान कार्यक्षमता वाले चार नल समान दूरी पर लगे हुए हैं। पहला नल टैंक के तल में, दूसरा नल तीन चौथाई और चौथा नल तीन चौथाई पर है ना। चार नल लगा दिए, एक दो तीन, तीन चौथाई पर, ये वाला भी खाली है ना सिस्टम। तो एक चौथा पोर्शन, दूसरा पोर्शन, तीसरा पोर्शन, दूसरा पोर्शन, पहला पोर्शन। पहला नल टैंक को बारह घंटे में खाली करता है, यानी कि एक चौथाई यूनिट को बारह घंटे में खाली कर रहा है पहला नल। तो ज्ञात की ज्ञात करें कि भरा हुआ टैंक कितने समय में खाली हो जाएगा। तो मैं ये कहना चाहता हूं, एक चौथाई यूनिट को बारह घंटे में खाली किया जा रहा है। मान लो कि इस टैंक की पूरी क्षमता बारह यूनिट ही है, तो नल की एफिशिएंसी कितनी है? एक। एक क्यों, बारह क्यों मान रहे हो आप? इसका मानो अड़तालीस मानो। तो बारह यूनिट को बारह घंटे में खाली करवा रहा हूं ना, तो एक यूनिट हो गई, अच्छी बात है, ठीक है। हाँ, तो अगर मैं ये कह दूं कि पूरा टैंक भरा हुआ है, तो सबसे पहले मुझे बताइए कि पहले वाले बारह को, क्योंकि सब अड़तालीस है ना, तो बारह बारह यूनिट में डिवाइड है, तो आप मुझे बताओ इस वाले बारह यूनिट को, कौन से वाले को, सबसे पहले वाले को कितने पाइप खाली कर रहे होंगे? तो क्या मैं कह सकता हूं ये चारों पाइप लग रहे होंगे एक की क्षमता से? हाँ, और इस वाले बारह में ये तीन पाइप लग रहे होंगे, और इस वाले बारह में ये दो पाइप लग रहे होंगे, और इस वाले बारह में केवल एक पाइप लग रहा होगा। तो चार तिया बारह, तीन चौके बारह, दो छिकी बारह, बारह एकम बारह, बारह और छह अठारह और चार बाईस और तीन पच्चीस, पच्चीस लग रहे हैं भैया मेरे हिसाब से तो पच्चीस घंटे है ना। ठीक है, पच्चीस। और अब आपसे बोला जा रहा है कि बटे चार कर दो, हम्म, क्योंकि आपने चार गुना माना है तो पच्चीस आएगा या छह घंटे पंद्रह मिनट आएगा। क्वेश्चन तो बढ़िया है भाई, हाँ बटे चार तो करना ही पड़ेगा क्योंकि एक चौथाई ले रहे हो ना, ठीक, बटे चार तो करना पड़ेगा क्योंकि एक चौथाई ले रहे हो आप, हम्म, क्योंकि मैंने जानबूझकर ये बारह लिया है क्योंकि वो बोल रहा है ना कि भाई तीन चौथाई है, यहाँ पर बारह घंटे में एक चौथाई हिस्सा खाली हो रहा है, तो एक्चुअल में तो बारह ही है, बारह लेता ना तो तीन तीन यूनिट रह जाता। तो जब ये मैंने सब कुछ चार गुना लिया है तो बटे चार लास्ट में कर दिया मैंने। ठीक है, कैसा लगा पूरा सेशन जल्दी से मुझे बता दो, मस्त लगा ना? अभी तो होमवर्क में क्वेश्चन दूंगा, कल भी हम करेंगे, हाँ कल अपना चैप्टर चालू हो जाएगा, लेकिन होमवर्क में करके लाना, तेरह चौदह पंद्रह सोलह टेलीग्राम पर पीडीएफ मिल जाएगी, होमवर्क कर लेना, बस खत्म हो जाएगा इसमें काम आपका। इसमें सारे Pipe & Cistern कवर कर लिया, टाइम एंड वर्क कवर कर लिया, मजा आ रहा है। देखो यार इतनी प्यारी प्यारी मेहनत कराई जा रही है, कोई नहीं कराएगा तुम्हें इस तरह पे इस समय पर, और गारंटी अपने बाहर क्वेश्चन चला जाए, मेंस तक में नहीं गया, सीटीएम के बाहर सोचो, इस क्लास के बाहर, अब सीएचएसएल में क्या जाएगा भाई, तुम क्या सोच रहे हो? एक्सपेक्टेड पेपर करो रात को नौ बजे, आठ बजे सीटीएम करो, सीएचएसएल के लगातार चल रहे हैं, अब कल मेंसुरेशन भी करेंगे, लेकिन उससे पहले इन क्वेश्चनों को निपटाएंगे, ठीक है। अब रेगुलर बने रहो, स्टोर में भी नया सरप्राइज आने वाला है, SAHIL10 लगाकर आपको जुड़ना है अनअकैडमी पर। एसएससी और रेलवे एग्जाम, एसएससी रेलवे एग्जाम में Subscription लेकर SAHIL10 लगाकर आपको जुड़ जाना है। चलिए तो भैया अपना ध्यान रखो, पढ़ाई करो, तो take care, all the best, love you all, bye bye.